हेलो welcome guys, आज हम इस वीडियो में जानेंगे CRPF constable GD sport की आप ऑनलाइन आवेदन फॉर्म को कैसे अप्लाई करेंगे। यहाँ पे हम आवेदन करके आपको दिखाने वाले हैं। फिलहाल ये वैकेंसी जो है अप्लाई होना स्टार्ट हो चुकी है। इस आवेदन फॉर्म की स्टार्टिंग जो डेट है 16 जनवरी 2024 और इसकी लास्ट डेट 15 फरवरी 2024 है। ये सभी कैंडिडेट ऑनलाइन के माध्यम से अप्लाई करेंगे। इसमें जो आपको सैलरी मिलने वाली है इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपीज़ लेवल थ्री इसमें लागू किया गया है। टोटल एक सौ उनहत्तर के पदों पर ये वैकेंसी पोस्ट जारी की गई है। कांस्टेबल जीडी स्पोर्ट की ये पोस्ट है। सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की ओर से ये वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट किया गया है। इसमें 18 से 23 वर्ष के कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आपकी जो एज लिमिट मांगी गई है 15 फरवरी 2024 से डेट ऑफ बर्थ इसमें लिया जाएगा। जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए सौ रुपीज़ पेमेंट करना पड़ेगा। बाकी किसी भी कैंडिडेट के लिए कोई एप्लीकेशन चार्ज नहीं है, बिल्कुल फ्री इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे। ये ध्यान दीजिए, जो कैंडिडेट पीडब्ल्यूडी है और या फीमेल कैंडिडेट है वो किसी भी कैटेगरी से आती हैं, उनको एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट नहीं करना पड़ेगा। जो कैंडिडेट फी पेमेंट करेंगे वो ऑनलाइन के मेथड से पेमेंट को कंप्लीट करेंगे। कांस्टेबल जीडी स्पोर्ट की जो पोस्ट एक्टिवेट की गई है एक सौ उनहत्तर के पदों पे, इसमें दसवीं की क्वालिफिकेशन मांगी गई है। जिनके पास दसवीं की क्वालिफिकेशन है वैकेंसी पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ आपको स्पोर्ट की सर्टिफिकेट देनी पड़ेगी। यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट दी गई है स्पोर्ट की। जो भी इनमें से सर्टिफिकेट आपके पास है उस सर्टिफिकेट के तहत आप वैकेंसी पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। मेल में कितना वैकेंसी पोस्ट जारी किया गया है और फीमेल में किस स्पोर्ट में कितना वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट की गई है यहाँ पे मेंशन की गई है। टोटल यहाँ पे पोस्ट आपको मिल जाएगा। तो आप अपने सर्टिफिकेट में, यानी कि जो स्पोर्ट की सर्टिफिकेट है उस सर्टिफिकेट में कितना वैकेंसी है वो आप इसमें चेक कर सकते हैं। आप मेल हैं या फीमेल है। लगभग इसमें सभी स्पोर्ट के लिए वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट किया गया है। स्पोर्ट की जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है आपके स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट या तो स्टेट लेवल का हो या कंट्री का हो या नेशनल लेवल का हो या किसी स्कूल के द्वारा आपने ये स्पोर्ट के सर्टिफिकेट को प्राप्त किया है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। या तो आपके इंडियन ओलंपिक एसोसिएट के द्वारा भी प्राप्त हुआ है तो आप आवेदन कर सकते हैं इस सर्टिफिकेट के तहत। सर्टिफिकेट जो मांगी गई है 1 जनवरी 2021 से 31 दिसंबर 2023 तक का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर यदि इनके बीच की सर्टिफिकेट है तो आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल होते हैं, फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जो स्पोर्ट की सर्टिफिकेट मांगी गई है इसमें जो डेट मेंशन की गई है उस डेट का आपके पास सर्टिफिकेट है तो आवेदन पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। या तो इनके बीच का भी अगर आपका डेट का सर्टिफिकेट है तो वैकेंसी पोस्ट के लिए एलिजिबल होते हैं, आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा, सबसे पहले आपका डॉक्यूमेंटेशन होगा। डॉक्यूमेंटेशन में सबसे पहले आपकी एडमिट कार्ड जारी होगी। एडमिट कार्ड जारी होगी तो उसमें आपका डेट और वेन्यू एड्रेस मेंशन रहेगा, जिस पते पे आपको बुलाया जाएगा उस पते पे आपको अपना सर्टिफिकेट लेकर जाना पड़ेगा अपना वेरिफिकेशन कंप्लीट करने के लिए। जो कैंडिडेट सर्टिफिकेट स्पोर्ट का रखे रहेंगे वही कैंडिडेट इसमें एलिजिबल रहेंगे। तो अपने सर्टिफिकेट को लेकर जाके आप वेरिफिकेशन कराएंगे। डॉक्यूमेंट जब वेरिफिकेशन हो जाएगा इसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट लिया जाएगा, इसके बाद आपके मेडिकल टेस्ट होंगे, इसके बाद आपका इसमें होगा सिलेक्शन। जो आपकी फिजिकल डिटेल्स है उसमें जनरल ओबीसी कैंडिडेट मेल के लिए 170 सेंटीमीटर की हाइट मांगी गई है, वहीं फीमेल का एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर और एसटी कैंडिडेट मेल का एक सौ बासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर, फीमेल कैंडिडेट का 150 सेंटीमीटर की हाइट मांगी गई है। चेस्ट सिर्फ मेल कैंडिडेट का लिया जाएगा, जिसमें जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए 80 से 85 है और एसटी कैंडिडेट का 76 से 81 सेंटीमीटर है। इसमें ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस जो होगा, फर्स्ट प्रेफरेंस में आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किए जाएंगे और इसमें चेक भी किया जाएगा कि कौन-कौन से कैंडिडेट कहां-कहां के लेवल के लिए आपने स्पोर्ट का गेम खेला हुआ है। उसके बाद सेकेंड प्रेफरेंस आपका होगा और इसके बाद आपका इसमें सिलेक्शन भी होगा। तो ये सारे प्रोसेस है। इस वैकेंसी की जो नोटिफिकेशन है उसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दिया है। ये फिलहाल ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो स्पोर्ट कोटा के तहत ये वैकेंसी पोस्ट जारी किया गया है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की ओर से। अगर जो भी कैंडिडेट इसमें फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं वो वैकेंसी पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कौन-कौन से स्पोर्ट के सर्टिफिकेट पे पोस्ट एक्टिवेट की गई है वो सारी जानकारी आपको इस नोटिफिकेशन में मिल जाएगा, जिसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। डाउनलोड करके आप सारे डिटेल्स को रीड आउट कर सकते हैं। वैसे जो भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स है मैंने आपको एक एक करके बता दिया है। आवेदन फॉर्म कैसे अप्लाई किया जाएगा इसके बारे में हम प्रोसेस देखते हैं। तो सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना है, जिसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया है। इस पेज पर आने के बाद आप थोड़ा सा नीचे कर सकते हैं या तो ऊपर आपको रजिस्ट्रेशन करने का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, या तो आप थोड़ा सा नीचे कीजिए, यहाँ पे अप्लाई here का बटन मिलेगा। फिलहाल ये वैकेंसी है जनरल कांस्टेबल जीडी की, आपको जस्ट इस पर क्लिक करना है, अप्लाई here के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद कुछ इस प्रकार से ऑप्शंस मिलेगा। सबसे पहले यहाँ पे कैंडिडेट का नाम लिखना है, इसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखनी है और यहाँ पे ईमेल एड्रेस लिखनी है एंड यहाँ जनरेट ओटीपी के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर और मेल आईडी पर आपको एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पे लिखनी है। ओटीपी की जो लिमिट टाइम है यहाँ पे ऑटोमेटिक काउंटडाउन होगा। आपको 10 मिनट में ये ओटीपी वेरीफाई करना है। यहाँ पे वो ओटीपी लिख लेनी है। इसके बाद सबमिट का बटन मिल जाता है, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको जो मोबाइल नंबर है और मेल आईडी सक्सेसफुल वेरीफाई हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद आपके मोबाइल नंबर और मेल आईडी पर इनके द्वारा मैसेज भेजा जाएगा, जिसमें आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और आपको पासवर्ड मिलेगा। रजिस्ट्रेशन नंबर जो है आपकी मेल आईडी रहेंगी और उसके बाद आपको पासवर्ड मिलेगा लॉगिन करने के लिए। तो फिलहाल हम यहाँ पे लॉगिन करते हैं। यहाँ कैंडिडेट लॉगिन के बटन पे क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको अपने ईमेल एड्रेस को लिखनी है और जो पासवर्ड आपको मिला है वो पासवर्ड यहाँ पे आप लिखेंगे। आप पासवर्ड को रीसेट भी कर सकते हैं।
इसके लिए आपको आगे हम प्रोसेस बता रहे हैं। पहले लॉगिन हो जाते हैं। तो लॉगिन होने के लिए अपने डिटेल्स को यहाँ पे आप लिख लेंगे। इसके बाद कैप्चा कोड यहाँ पे रिपोर्ट कर लेंगे एंड इसके बाद यहाँ लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा, इसे क्लोज करना है। इसके बाद कुछ इस प्रकार से डैशबोर्ड आपको मिलेगा। आवेदन फॉर्म अप्लाई करने के लिए यहाँ पे आपको बटन मिलता है अप्लाई न्यू एडवर्टीजमेंट, आपको इस पर क्लिक करना है। यदि आपको पासवर्ड अपने मन मुताबिक बनाना है तो आप पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है चेंज पासवर्ड का। यहाँ पे क्लिक करके आप अपने पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं। जो करंट पासवर्ड है वो पासवर्ड यहाँ पे आप लिखेंगे। अपने हिसाब से यहाँ पे आप नया पासवर्ड बना के आप कैप्चा कोड को वेरीफाई करके अपने पासवर्ड को सेव कर सकते हैं। इसके बाद आप उस पासवर्ड से दोबारा से लॉगिन हो जाएंगे। तो फिलहाल गाइस हमने पासवर्ड को चेंज कर लिया है। यहाँ डैशबोर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, इसके बाद क्लोज के बटन पे क्लिक करेंगे। हम फॉर्म अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो देखते हैं। यहाँ अप्लाई न्यू एडवर्टीजमेंट के बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद थोड़ा सा नीचे करेंगे, ये पोस्ट हमको मिल जाएगा। यहाँ पे अप्लाई here का ऑप्शन मिलता है, इस पर हमको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमारे जो डाटा है वो यहाँ पे दिखाया जाता है। हमने रजिस्ट्रेशन करते समय नाम और मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस दिया था। सबसे पहले यहाँ पे एक आईडी प्रूफ सेलेक्ट करनी, इसमें कई सारी आईडी मिल जाएंगी। आपके पास जो भी आईडी है वो आईडी सेलेक्ट करेंगे, उस आईडी का यहाँ पे नंबर लिखेंगे और उसके बाद उस आईडी पे आपका नाम क्या लिखा है वो नाम लिखेंगे। इसके बाद आपको नीचे करनी है, यहाँ पे अपना एडिशनल इन्फॉर्मेशन देनी है, जैसे अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आप सिलेक्ट करेंगे। डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करते ही कितने साल, कितने दिन और कितने महीने के हो जाएंगे यहाँ पे दिखाया जाएगा। आपकी नेशनलिटी ऑलरेडी इंडियन होनी चाहिए। इसके बाद यहाँ पे पिता का नाम लिखना है, यहाँ पे माता का नाम लिखना है। आपके बॉडी में कोई भी ऐसा पहचान है जिसके द्वारा आपको पहचाना जा सके वो आप यहाँ पे लिखेंगे। कोई पहचान यदि नहीं रहता है तो आप डायरेक्ट यहाँ पे नो मार्क भी लिख सकते हैं। इसके बाद अपने जेंडर को सिलेक्ट करना है, आप मेल है या फीमेल है। इसके बाद अपना मैरिटल स्टेटस आप सिलेक्ट करेंगे। अगर आपके पास निवास सर्टिफिकेट है तो यहाँ पे आप यस करेंगे और निवास सर्टिफिकेट की डिटेल्स यहाँ पे मेंशन करेंगे। सबसे पहले अपना डोमिसाइल स्टेट सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, उस सर्टिफिकेट का नंबर यहाँ पे आप लिखेंगे। यदि नहीं होता है तो आप इसमें नो को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, तो ये ऑप्शंस आपको लिखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। यहाँ पे अपना रिलीजन सेलेक्ट करना है, इसके बाद यहाँ पे अपना कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे। इसमें सिर्फ जनरल कैटेगरी के लिए ही कास्ट सर्टिफिकेट नहीं देनी है, बाकी सभी कैंडिडेट के लिए कास्ट की सर्टिफिकेट डिटेल्स मेंशन करनी है। ओबीसी कैंडिडेट है, नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं तो यहाँ पे आप येस करेंगे। इसके बाद अपना कास्ट सर्टिफिकेट डिटेल्स मेंशन करेंगे, यहाँ पे सर्टिफिकेट का नंबर लिखेंगे, सर्टिफिकेट जारी करने वाले का यहाँ पे राज्य लिखेंगे यानी कि स्टेट सेलेक्ट करेंगे।
इसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, किसके द्वारा सर्टिफिकेट आपकी जारी की गई है वो आप इसमें सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद सर्टिफिकेट किस डेट में जारी किया गया है वो डेट यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद भर्ती का तरीका यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लेंगे। यदि आप इनमें से कोई भी नहीं है तो आप डायरेक्ट एंट्री को सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपको नीचे करनी है। यदि आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो आप यहाँ पे यस करेंगे, यदि आप नहीं है तो इसमें नो को सिलेक्ट कर लेंगे। यदि आप एक्स सर्विस मैन रहेंगे तो यस करेंगे, नहीं तो आप इसमें नो को सिलेक्ट करेंगे। कोई भी विभागीय कैंडिडेट है तो यस करेंगे, नहीं तो आप इसमें नो को सिलेक्ट कर लेंगे। सारे इन्फॉर्मेशन डिटेल्स को लिखने के बाद आपको यहाँ सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपकी जो पर्सनल डिटेल्स है वो सक्सेसफुल सेव हो जाएगा। अब इसके बाद आपको अपना कंप्लीट एड्रेस लिखना है। एड्रेस को लिखने के बाद यदि आप सेम पते पर रहेंगे, नीचे आपको एक बॉक्स मिलता है सेम एज परमानेंट एड्रेस का, आपको इस बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही सारी एड्रेस नीचे ऐड हो जाएगा। किसी और पते पर रहेंगे तो आप इस चेक बॉक्स को हटाकर वो पता इसमें आप मेंशन कर सकते हैं, लिख सकते हैं। इसके बाद आप सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे, ये भी आपकी डाटा जो है वो सक्सेसफुल सबमिट हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे अपने हाइट की डिटेल्स मेंशन करनी है, कितनी आपकी हाइट है एंड इसके बाद आपकी वजन क्या है वो वजन यहाँ पे आप लिख लेंगे। इसके बाद आपकी फिजिकल स्टैंडर्ड क्या है वो इसमें आप सेलेक्ट करेंगे, यानी कि आपके नाम से कभी भी कोई आपराधिक एफआईआर हुआ हो या कोई केस हो तो यहाँ पे आप यस करेंगे और उसका डिटेल्स आप इसमें मेंशन करेंगे। यदि नहीं हुआ है तो आप इसमें नो को सिलेक्ट कीजिए। फिलहाल हम यही कहेंगे कि आप इसे नो ही रहने दीजिएगा, कोई भी ऑप्शन आपका ऐसा कुछ चल रहा है तो उसे आप रफा दफा करा लीजिए। इसके बाद यहाँ सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कीजिए, ये भी डाटा आपका सक्सेसफुल सेव हो जाएगा। इसके बाद अपने क्वालिफिकेशन डिटेल्स को मेंशन करनी है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे सीरियल वाइज क्वालिफिकेशन देनी है। आप ये प्रोफाइल क्रिएट कर रहे हैं, जब आपका प्रोफाइल बन जाएगा तो जिस पोस्ट में जो क्वालिफिकेशन मांगी जाती है उस क्वालिफिकेशन के तहत आप पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। फिलहाल इस पोस्ट के लिए सिर्फ दसवीं की क्वालिफिकेशन मांगी गई है, तो आप चाहे तो दसवीं का क्वालिफिकेशन इसमें ऐड कर सकते हैं। जैसे आप दसवीं की क्वालिफिकेशन को सिलेक्ट करेंगे, इसके बाद सर्टिफिकेट का नंबर लिखेंगे, इसके बाद पासिंग ईयर सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद स्टेट को सिलेक्ट करेंगे, इसके बाद बोर्ड को सिलेक्ट करेंगे, इसके बाद यहाँ ऐड के ऑप्शन पे क्लिक करके अपने हाई स्कूल की क्वालिफिकेशन को इसमें आप ऐड कर लेंगे। ऐड करने के बाद नीचे आप देखेंगे तो यहाँ साड़ी में आपकी जो क्वालिफिकेशन है ऐड हो जाएगा। इसमें आप एडिट या इसे डिलीट करके दोबारा से भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें अपने प्रोफाइल में आप एक्स्ट्रा जितना भी क्वालिफिकेशन ऐड करना चाहेंगे, एक एक क्वालिफिकेशन को आप इसमें सेलेक्ट करके जिस प्रकार से हाई स्कूल की क्वालिफिकेशन दिया है सेम उसी प्रकार आपको अपने क्वालिफिकेशन को इसमें ऐड कर लेनी है। जितना भी क्वालिफिकेशन आप देना चाहते हैं, क्वालिफिकेशन लिखने के बाद आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद अचीवमेंट डिटेल्स आपको मेंशन करनी है। आपके पास जो भी सर्टिफिकेट है तो यहाँ पे हम उसे सिलेक्ट कर लेंगे। कंपटीशन में आपने जहाँ का भी सर्टिफिकेट, जिस लेवल का आपको सर्टिफिकेट मिला है वो आप इसमें सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे अचीवमेंट सेलेक्ट करेंगे, कोई गोल्ड मेडल या कुछ भी चीज़ आपको मिला है तो वो आप इसमें सेलेक्ट करेंगे। एंड इसके बाद यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन नेम लिखेंगे। इसके बाद सर्टिफिकेट किस डेट में आप पाए हैं वो डेट इसमें सेलेक्ट करेंगे और यहाँ ऐड के बटन पे क्लिक कर लेंगे। सर्टिफिकेट को ऐड करने के बाद आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। जो भी आप क्वालिफाइड कर सकते हैं उससे आप इसमें सेलेक्ट कीजिए। एंड इसके बाद आपको यहाँ सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा, फिर से आपको सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करनी है। तो सबसे पहले गाइस आपको अपने फोटोग्राफ को अपलोड करनी है, इसके बाद सिग्नेचर को अपलोड करनी है, इसके बाद अपने अंगूठे के निशान को अपलोड करनी है, इसके बाद अपने दसवीं के सर्टिफिकेट को अपलोड करनी है, इसके बाद बारहवीं के सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे। ये ध्यान दीजिए, आप जितना भी क्वालिफिकेशन इसमें दिए रहेंगे वो सारे क्वालिफिकेशन की सर्टिफिकेट को अपलोड करेंगे। फिलहाल हमने ट्वेल्थ की क्वालिफिकेशन दिया है इसलिए यहाँ पे ट्वेल्थ तक का आ रहा है। इसके बाद अपना कास्ट सर्टिफिकेट मेंशन करेंगे, अपलोड करेंगे। इसके बाद अपना स्विमिंग सर्टिफिकेट या जो भी स्पोर्ट की सर्टिफिकेट आप दिए रहेंगे वो सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे। अब सर्टिफिकेट में नोट्स में यहाँ पे मेंशन की गई है, फोटो आपका 20 से 50 केबी का होना चाहिए, सिग्नेचर 10 से 20 केबी की होनी चाहिए। बाकी आपकी प्रूफ ऑफ बर्थ यानी कि आपकी डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट या दसवीं के सर्टिफिकेट या कैटेगरी सर्टिफिकेट या क्वालिफिकेशन या अचीवमेंट सर्टिफिकेट स्पोर्ट की, ये सारे सर्टिफिकेट 100 से 500 केबी की मांगी गई हैं, इमेज फाइल मांगी गई है, जेपीजी फॉर्मेट में आप इस सर्टिफिकेट को अपलोड करेंगे। तो चलिए गाइस अपलोड करने का जो प्रोसेस है वो देखते हैं। सबसे पहले फोटोग्राफ को अपलोड करना है तो यहाँ अपलोड फोटो के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आप इसमें ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं या तो आप इस पर क्लिक कीजिए। इसके बाद आप जहाँ पे भी फोटो रखे हैं डायरेक्ट आपको वहाँ पे जानी है, अपने फोटो को सिलेक्ट करना है। इसके बाद ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। फोटो आपका यहाँ पे प्रॉपर ऐड हो जाएगा, कुछ इस प्रकार से प्रीवियस दिखेगा। इसके बाद सिग्नेचर को भी इसमें ऐड करनी है। जितने भी डॉक्यूमेंट्स इसमें मांगी गई हैं या जितने भी डॉक्यूमेंट्स आप इसमें सेलेक्ट किए हैं वो सारे डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद आपको बिल्कुल नीचे करनी है। यहाँ पे आपको एक डिक्लेरेशन बॉक्स मिलता है, आपको इसे एक्सेप्ट करना है। इसके बाद अपने डाटा को चेक कीजिए एंड यहाँ नीचे आपको सेव और नेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपकी जो डाटा है वो सक्सेसफुल सबमिट हो जाती है। आपकी प्रीवियस पेज यहाँ पे दिखाया जाता है जिसमें आपके सारे इन्फॉर्मेशन डिटेल्स जो आपने फिलअप किया है वो दिखाया जाएगा। अगर आपको लगता है किसी ऑप्शंस में गलत है तो यहाँ बगल में आपको एडिट का ऑप्शन मिलता है, इन सारे ऑप्शंस पे क्लिक करके अपने डिटेल्स को चेंज कर सकते हैं। इसमें प्लेस आपको लिखना है अपना। इसके बाद एग्जामिनेशन प्रेफरेंस सिटी सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे दिल्ली दिखाया जा रहा है।
इसके बाद आपको यहाँ पे सैंतालीस रुपये बीस पैसा पेमेंट करना पड़ेगा। सो फिलहाल ये सीएससी चार्ज है, आपको इसे पेमेंट करना ही पड़ेगा क्योंकि ये जो फॉर्म है वो सीएससी के थ्रू है, इसलिए आपको इतना अमाउंट फ़ी पेमेंट करना पड़ेगा, भले ही आप फीमेल कैंडिडेट हैं या आप एससी एसटी कैंडिडेट हैं। इसमें पेमेंट करने का जो मेथड दिखाया जा रहा है, bank HDFC PG bank आपको दिखाया जा रहा है, इसे आपको एक्सेप्ट करनी है। यहाँ पे नाउ के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे, इसके बाद अग्री एंड पे के बटन पे क्लिक करेंगे। अब क्लिक करते ही कुछ इस प्रकार से हमारे सामने ये पेज मिलता है जिसमें कई प्रकार के मेथड हमको मिल जाती है पेमेंट करने के लिए। तो यहाँ पे पेमेंट करने के लिए आपको कई प्रकार के जो ऑप्शंस मिलते हैं, जिन भी ऑप्शन से आप पेमेंट करना चाहते हैं उसका डिटेल्स आप इसमें लिखेंगे और यहाँ मेक पेमेंट के बटन पे क्लिक करके आप पेमेंट कर सकते हैं। इसमें यूपीआई का भी ऑप्शन दी गई है, नेट बैंकिंग और डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड। फिलहाल गाइस हम इस वैकेंसी का जो फ़ी है वो पेमेंट करके आपको नहीं दिखा पाएंगे। यदि आपको जानकारी चाहिए, यदि आपको इसका वीडियो भी चाहिए तो हमें आप कमेंट कर सकते हैं। इसी वीडियो के नीचे हम इस पर फ़ी पेमेंट करने का जो प्रोसेस है वो भी दिखा देंगे। I think guys ये फॉर्म हम एक नमूने के तौर पे अप्लाई करके आपको दिखा रहे थे कि इस वैकेंसी को आप इस प्रकार से step by step complete submit करेंगे। आगे की जो प्रोसेस है सिर्फ आपको फ़ी पेमेंट करना है। इसके बाद अपने एप्लीकेशन फॉर्म की प्रिंट आउट ले सकते हैं, चाहे तो आप पीडीएफ में सेव करके रख सकते हैं, इनकेस भविष्य में कोई भी दिक्कत हो तो आप चेक कर सकें। सो गाइस वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और गाइस हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय।